Hello guys welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बायोलॉजी के question paper के बारे में, जो कि पिछले साल 2019 में पूछी गई थी, ठीक है। तो मेरा मकसद यही है कि बस आप लोगों को question paper दिखा दूं पहले, उसके बाद हम लोग क्लास शुरू करेंगे, ठीक है। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो पढ़ाई चालू कर दीजिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, ठीक है। तो जैसा कि पिछले बार क्वेश्चन पूछा गया था, तो 70 मार्क्स का मेनली क्वेश्चन रहता है और 3 घंटा आप लोगों को टाइम दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को 9 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से कि आप लोगों को 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना पड़ता है। और क्वेश्चन नंबर 1 जो होता है वो एमसीक्यू वाला होता है, ठीक है ना, तो वो कंपलसरी होता है और बाकी में आप 8 में से 4 अटेम्प्ट करिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन सब किस प्रकार रहते हैं। तो जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, चूज द करेक्ट आंसर, ठीक है। In water molecule the two hydrogen atoms are joined to oxygen atom by covalent bonds forming an angle of, कितने डिग्री का एंगल रहता है, तो 105 डिग्री का एंगल हम लोग को पता है ना। एच टू, वाटर में जो होता है एच टू, ये कितना एंगल पे बना रहता है, 105 डिग्री पे, ठीक है। ये सब बेसिक है, तो मैं सब कुछ पढ़ा दूंगा, टेंशन मत लीजिए। आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, SUBSCRIBE करिए और जिनको ज़रूरत है उन, उन, उनके पास यह वीडियो पहुंचा दीजिए, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, the term enzyme was given by, तो यहाँ पे एफ डब्ल्यू कून्हे होगा, ठीक है। The first enzyme to be isolated in pure crystalline form was urease. Which of the following is not called as sugar, तो ribose is not called as sugar, okay. And three domain system of classification, the traditional bacteria are placed in eubacteria, this is the option. Cluster of polar flagella is called lophotrichous, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप लोग देखिए कि ये मैं टिक आउट कर दिया हूँ। जैसे गैस क्रोमेटोग्राफी में the state of mobile phase is gaseous, और उसी प्रकार यहाँ पे ये वाला जो होगा, ठीक है, ये वाला जो, a genetically engineered micro organism used successfully in bioremediation of oil spills in a species of, तो इसका होगा स्यूडोमोनास, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन जैसा है, the specific death rate of an organism can be expressed है, तो इसका आंसर टिक आउट किया हुआ है, ठीक है। तो और क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग 2 नंबर में यहाँ गिव एन इलस्ट्रेट, तो इसमें मेनली आप लोगों को क्या करना है, एनिमल सेल के बारे में उसका स्ट्रक्चर बढ़िया से बना देना है। आप लोग बचपन में पढ़े थे, 10th पास किए होंगे सब बच्चे, तो उसमें आप लोग बायोलॉजी में पढ़े थे एनिमल सेल, उसका बारे में आप लोगों को अच्छा सा स्ट्रक्चर बना के, फिगर बना के आप लोगों को डिस्क्राइब कर देना है। और जितने भी सेल ऑर्गेनल्स सब है इसके अंदर, उसके बारे में आप लोगों को डिस्क्रिप्शन या फंक्शन बता देना है, ठीक है।
तो हम पढ़ा दूंगा मैं, टेंशन की कोई बात नहीं है, बस चैनल से जुड़े रहिए, ठीक है। और जैसे एक क्वेश्चन है तीसरा number, describe the mechanism of protein synthesis in prokaryotic cell, ठीक है। तो और भी क्वेश्चन जैसे यहाँ Mendel's law of inheritance, fundamentals law of thermodynamics with emphasis of free energy concept, difference between living non living, ये तो आप लोग खुद ही जानते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बेसिक बेसिक सवाल होता है बायोलॉजी में, खैर उतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हाँ आपको स्कोर करना है, अच्छा सी जी पी ए लाना है, ठीक है ना, तो उसके लिए आपको मेहनत करना होगा थोड़ा, और स्मार्ट तरीके में, ये नहीं कि कुछ भी पढ़े जा रहे हैं, समझ रहे हैं ना। इनपुट आउटपुट का रेशियो जितना ज़्यादा हो जाए, जितना एफिशिएंसी से आप लोग काम करिए, ठीक है। तो और अगला क्वेश्चन जो बिग बैंग थ्योरी के रिस्पेक्ट में वो डिस्क्राइब करना था, डीएनए का, तो इतना सारा जो क्वेश्चन रहता है, तो इसमें से आप लोगों को तो वन कंपलसरी रहता है ऑब्जेक्टिव वाला, बाकी चार आठ में से चार करना पड़ता है, तो वो भी हो जाता है, ठीक है ना। तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, सब हो जाएगा। क्वेश्चन देखते रहिए। ये जैसे डीएनए आरएनए के बारे में, एंजाइम काइनेटिक्स के बारे में, मिनरल ट्रांसलोकेशन प्लांट में जो इधर से उधर होता है मॉलिक्यूल सब अंदर में जो एक्सपेंशन होता है, वो सब ट्रांसलोकेशन के बारे में वो सब बताना है। एंजाइम का काइनेटिक्स जैसे है, ठीक है ना, तो एंजाइम का काइनेटिक्स वो एक स्टडी है जो केमिकल फॉर्मेशन वगैरह होता है, मूवमेंट होता है एंजाइम के द्वारा, तो वो सब हम लोग पढ़ेंगे। तो क्लासेस आप लोगों की आज बस मैं क्वेश्चन दिखाने का मकसद था आज की, क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, और पीडीएफ अगर चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए और वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चैनल को SCRIBE करिए अगर जुड़े रहना है तो। आपका बायोलॉजी ख़त्म कर दूंगा और मैथ का भी क्लास चालू कर दूंगा कल से, ठीक है। तो दोनों स्टार्ट कर दूंगा, सभी ब्रांचों के लिए है, ठीक है। आप लोग मज़े में पढ़िए, कोई भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट करिए, किसी भी चीज़ रिलेटेड पढ़ाई चालू कर दीजिए और टेंशन मत लीजिए जिनका रैंक आया है पंद्रह सौ तक भी आप लोगों का कहीं ना कहीं कुछ हो ही जाएगा आप लोगों का एडमिशन, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो करता हूँ समाप्त। चलिए बाय।